Hi guys, welcome back to another video. आज हम बात करने वाले हैं FP3 के बारे में। So let's go. So guys, FP3 का सेशन थोड़ा ट्रिकी था सभी टीमों के लिए, apart from the Bulls and the Prancing Horse. दोनों ही टीम्स में स्ट्रॉन्ग पेस शो करी, स्ट्रॉन्ग लैप्स पुट इन करे, दोनों मीडियम एंड सॉफ्ट टायर्स पे। जर्मन टीम के लिए थोड़ा रिलीफ का सेशन था। दोनों ही driver George Russell and Lewis Hamilton ने स्ट्रॉन्ग पेस शो करी है, but not comparatively at the likes of Red Bull and Ferrari. So let's see कैसा रहता है उनके लिए अपकमिंग क्वालिफिकेशन वाला राउंड, एंड मेरे को लगता है कि यहाँ से कुछ मोमेंटम गेन करेगी team. And guys, Toto Wolff का कहना है कि FP2 में लुइस हैमिल्टन की कार के साथ इन्होंने कुछ एग्रेसिव चेंजेस किए थे जो बैकफायर हुए, and that's why Lewis Hamilton बिल्कुल ही पॉजिटिव बिहेव नहीं कर रहे थे कार में, एंड इसकी वजह से उनका FP2 session hurt हुआ। गाइज, अल्पाइन की तरफ से नो पॉजिटिव साइन, कार अभी भी स्ट्रगल कर रही है, ड्राइवर अभी भी स्ट्रगल कर रहे हैं, तो let's see क्वाली में क्या करते हैं। गाइज, मुझे लगता है कि Mclaren Astonmartin पीछे नहीं है, Ferrari को वो फाइट देंगे। Ferrari चाह रही है कि वो Redbull को फाइट दे, बट उसको पता नहीं है कि ये दोनों ही स्ट्रॉन्ग कंटेंडर हैं। तो let's see क्वाली में ये कैसे दोनों Teams प्ले करती है। Let's see, बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। And guys, rest of the field के लिए थोड़ा ट्रिकी सेशन था बूंदाबांदी की वजह से। सारी टीमें स्ट्रगल कर रही थी अपने tyre temperature को करेक्ट विंडो में लाने के लिए, apart from the Red Bulls and the Ferrari. And guys, किसी के भी एंड से भी एक स्ट्रॉन्ग लैप दिखा नहीं है हमको, ना Astonmartin ना Mclaren. तो let's see वो प्रैक्टिस सेशन के बाद इससे क्या डेटा गैदर करते हैं एंड क्वालिफिकेशन में क्या स्पेक रन करते हैं। And guys, talk of the town, Alex Albon. Guys, Alex Albon के कुछ मोमेंट्स हुए जिसको देख के लगा कि विलियम्स की कहानी खत्म ऑस्ट्रेलिया में, एंड टीम अब टीम को बैक पैक कर लेना चाहिए।
क्या बोला तूने?
बट गुड न्यूज़ ये है कि अभी उनकी कार रनिंग है एंड उनको हम क्वालिफिकेशन राउंड में देखेंगे। गाइज, हास एंड किक सॉबर की परफॉर्मेंस मिक्स्ड रही है। सो मेरे को जो लग रहा है कि both the teams are looking for race pace rather than quali pace. तो let's see वो दोनों कहाँ लेके जाते हैं हमको। सो गाइज, that's all अभी के लिए, मिलते हैं क्वाली के बाद। Let's see क्वाली में कौन सी टीम फ्रंट पे आती है।